नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। आज है संडे, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि संडे को हम करते हैं क्यू एन ए सेशन, जिसमें epfo से जुड़े सवालों के जवाब मैं आपको वीडियो के माध्यम से देता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि epfo से जुड़ी जानकारी आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। दोस्तों वीडियो को शुरू करें इससे पहले मैं आपको बता दूं कि epfo से जुड़े अगर आपके भी कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। pf से जुड़ी कोई परेशानी है तो आप मुझे INSTAGRAM पर मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज के वीडियो का पहला सवाल है कि जॉब छोड़ने के कितने दिन बाद हम Date of exit update कर सकते हैं। दोस्तों इस सवाल का जवाब ये है कि आप जॉब छोड़ने के दो महीने के बाद में अपनी Date of exit update कर सकते हैं। उससे पहले आप अपने pf अकाउंट में Date of exit update नहीं कर सकते। और Date of exit update करने के बाद में ही आप अपने pf अकाउंट से फुल एंड फाइनल pf का पैसा निकाल सकते हैं। और वीडियो का अगला सवाल है कि Date of exit में कौन सा exit reason update करना चाहिए। दोस्तों इस सवाल का जवाब ये है कि जैसे कि सही Date of exit update करना हमें ज़रूरी होता है, वैसे ही Date of exit के साथ में हमें सही exit reason भी अपडेट करना ज़रूरी होता है। अगर हम गलत exit reason update करते हैं तो यहाँ पर हमारा pf निकालने में हमें परेशानी हो सकती है। और अगर बात करें कि कौन सा exit reason हमें अपडेट करना चाहिए, तो ये सिचुएशन पर डिपेंड करता है कि किस सिचुएशन में आपने जॉब छोड़ी है। अगर मान लीजिए कोई pf मेंबर रिटायर होकर अपनी जॉब छोड़ता है तो यहाँ पर exit reason में उसे रिटायरमेंट का exit reason update करना पड़ता है। अगर मान लीजिए किसी pf मेंबर्स की नौकरी के दौरान डेथ हो चुकी है तो यहाँ पर उसे डेथ इन सर्विस का exit reason update करना पड़ता है। मान लीजिए कोई pf मेंबर अपने आप ही कोई जॉब छोड़ता है और दूसरी कोई जॉब चेंज करता है, तो यहाँ पर सी सेशन शॉर्ट सर्विस वाला exit reason update करना पड़ता है। यानी कि हर सिचुएशन के हिसाब से अलग-अलग exit reason होते हैं और उस सिचुएशन के हिसाब से ही आपको वो exit reason भी सिलेक्ट करना पड़ता है। और आज की वीडियो का आखिरी सवाल है कि pf claim settle hone ke baad pf का पैसा हमारे बैंक खाते तक आने में इतने दिन क्यों लगते हैं। तो इस सवाल का जवाब ये है दोस्तों, जब हमारा pf claim settle होता है तो जो सेटल किया गया अमाउंट है वो हमारे बैंक खाते तक आने में इसलिए समय लगता है क्योंकि वहाँ पर epfo हमें NEFT के जरिए pf का पैसा पहुँचाता है और NEFT की जो pf ट्रांसफ़र करने की प्रोसेस है उसमें मिनिमम से तीन दिन तो लगते ही हैं, उससे ज़्यादा भी लग सकते हैं लेकिन मिनिमम तीन दिन तो लगते ही हैं। अब NEFT में इतना समय क्यों लगता है, इसके लिए मैंने डिटेल वीडियो बना दिया है, आई बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगा, उस वीडियो को जाकर आप जरूर देखें और आपको इस सवाल का प्रॉपर जवाब वहाँ से जरूर मिल जाएगा। दोस्तों कैसा लगा आपको आज का क्यू एन ए सेशन? वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर जरूर करें।